गुड मॉर्निंग साथियों, आज एक बहुत ही कॉमन स्किन की प्रॉब्लम उसके बारे में डिस्कस करेंगे। Skin Allergy, इसी को मेडिकली Hives या Urticaria बोलते हैं और हम लोग इसको सामान्य भाषा में कई बार पित्ती बोलते हैं या दूसरे अलग अलग हिस्सों में अलग अलग नामों से भी बोला जा सकता है लोकल भाषा में। Skin Allergy और Urticaria की बात करें तो बहुत ही कॉमन समस्या है, मतलब कभी ना कभी हर कोई इस समस्या से पीड़ित रहता है। अच्छी बात यह है कि ज़्यादातर लोगों में ये अपने को एलर्जन आइडेंटिफाई हो जाते हैं, ज़्यादातर या आधे लोगों में, और उसको हटाने से फिर ये समस्या ठीक हो जाती है। ये ऐसा होता है कि कुछ लोगों को ये एलर्जी होती है और फिर अपने आप चली भी जाती है। अब अगर ये देखा जाए कि कैसे आपको पता चलेगा कि आपको Skin Allergy है, Hives है या कोई दूसरी कंडीशन है, तो इसमें रेड एलिवेटेड पैच मिलते हैं जिसमें खुजली होती है, मतलब आपको सूजन थोड़ी सी होगी एक जगह पे, अब छोटी भी हो सकती है बड़ी भी हो सकती है, उसमें खुजली होगी और लाल रहेगा। अब ये Skin Allergy एक जगह हो सकती है, मल्टीपल हो सकती है और कई बार ऐसा हो सकता है कि शरीर के किसी अंदरूनी हिस्सों में कोई बीमारी का संकेत हो। इसलिए अगर बहुत लंबे समय तक एलर्जी होती है किसी भी चीज़ से या अलग अलग चीज़ों से, तो आपको लीवर, किडनी, लंग्स, थायराइड इनकी जांच करवा लेना चाहिए। वैसे नॉर्मल केस में अगर हल्की एलर्जी हो रही है तो आपको कोई भी जांच वगैरह कराने की कोई ज़रूरत नहीं है। सबसे पहले Skin Allergy के कारण को देखने पहले आप ये समझ लें कि अगर सिर्फ स्किन में एलर्जी हो रही है और आपको कारण दिख रहा है कि मुझे इस खाने से या इस चीज़ से हो रही है, तो कोई डरने घबराने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, कोई बहुत सीरियस चीज़ नहीं है, आपके शरीर को कोई बहुत डैमेज नहीं कर देगी। इसलिए इसका इलाज थोड़ा सावधानी से ही करना होता है, इसमें बहुत परेशान होने की ज़रूरत नहीं होती है। एक चीज़ ज़रूर ध्यान रखें कि ये Urticaria स्किन की एलर्जी कई बार एंजियो एडिमा के साथ एसोसिएटेड होती है 30 से 40% केस में। एंजियो एडिमा मतलब कि जो ओंठ है या आईलिड है, टंग है, उसमें स्वेलिंग आ जाती है, सूजन आ जाती है। तो अगर ये सांस के रास्ते में अगर सूजन होगी तो कई बार ये सांस लेने में दिक्कत कर सकती है, तो उस केस में फिर ज़्यादा सावधानी या इलाज करवाना पड़ता है। अब कारण और ट्रिगर जानते हैं, क्योंकि Skin Allergy में जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ होती है, इलाज का हिस्सा होता है, वो कारण जानना है। जिसने कारण जान लिया उसका वो परमानेंट इलाज मिल गया, क्योर मिल गया। जिसने कारण नहीं जाना उसके लिए ऐसी कोई भी दवा नहीं बनी है कि 100% केस में सारे व्यक्तियों में ये दवा काम करे। जो भी दवाई दी जाती है वो सिम्टम्स कंट्रोल करती है। एलर्जी स्किन की आपकी ठीक होगी नहीं होगी, ये आपके शरीर के अंदर का डिस्टर्बेंस है, वो जब ठीक होगा तो आपकी एलर्जी भी ठीक हो जाएगी। अब ऐसा होता है कि लगभग आधे लोग, 50% लोग ऐसे होते हैं जो कारण को आइडेंटिफाई कर लेते हैं अपने, और बहुत सारे ऐसे लोग रहते हैं जिनको कारण कोई नहीं मिलता। बहुत ढूंढने के बाद, जांच ढूंढने के बाद और बहुत सारा देखने के बाद भी उनको Skin Allergy के उनके कारण नहीं मिलता। Skin Allergy के अगर कारणों की बात करें तो ज़्यादातर बार ऐसा होता है कि देखा जाता है कि मौसम में चेंज हो, ठंडा गर्म जब मौसम होता है, पसीना आया, कोई कपड़ा हो सकता है, कोई दवाई हो सकती है, एंटीबायोटिक होती है, पेन किलर्स है, बीपी की दवा है। खाने में देखा जाए तो अंडा है, मछली है, दूध है, मूंगफली है, चॉकलेट है, फ्रूट्स वगैरह है, स्ट्रॉबेरी है, पाइनएप्पल, ऑरेंज, ये सब हो सकता है। कुछ सब्जियां हैं जैसे कि टमाटर, इसके बाद लहसुन, प्याज, इस तरह की चीज़ें। और रिस्पायरेटरी एलर्जन, ये ज़रूर है कि एलर्जी का एक कारण ये हो सकता है कि आपके घर के अंदर जो धूल है, डस्ट है, कीड़े मकोड़े हैं, या जो पालतू कुत्ते हैं उनके जो फर है वो हो सकती है, या स्किन से और कुछ जो निकलता है, ये सब हो सकता है। और इन्फेक्शन भी होता है, स्पेशली अगर बच्चों की बात करें तो कई बार वायरल इन्फेक्शन बच्चों को होता है तो शरीर में उनकी पित्ती निकल आती है। इन्फेक्शन जैसे ठीक होता है 4-5 दिन में वो पित्ती भी गायब हो जाती है। ऐसे ही बड़ों में भी हो सकता है कि साइनस का इन्फेक्शन है, कान का इन्फेक्शन है, गले का इन्फेक्शन है, दांत का इन्फेक्शन है, ऐसे इन्फेक्शन में भी हो सकती है। और कॉस्मेटिक जो क्रीम्स वगैरह होती हैं, लोशन वगैरह, उनसे हो सकती है, कीड़ा काटने से हो सकती है। और एक ऐसा भी होता है कि कुछ लोग जो ज़्यादा डिप्रेस रहते हैं, सैड रहते हैं, स्ट्रेस में रहते हैं, तब भी ये हो सकता है। तो इतने सारे कारण हैं, इन्हीं कारण में से ढूंढना है और सबसे कठिन काम यही रहता है। कुछ जांच है लेकिन वो भी सही कारण को नहीं बता पाती हैं। अब एक चीज़ ज़रूर है कि ये जिसको हम लोग बोलते हैं कि और क्या हो सकता है skin Allergy में, जो ये पित्ती निकलती इसके जैसा और क्या हो सकता है, जिसको डिफरेंशियल डायग्नोसिस बोला जाता है मेडिकल भाषा में। तो इस तरह के अगर आपको आ रही है पित्ती जैसा कुछ आ रहा है, स्किन रैश आ रहा है, तो एक वायरल इन्फेक्शन का भी देखा जा सकता है। कई बार क्या होता है, कुछ वायरल इन्फेक्शन का इनिशियल प्रेजेंटेशन इस तरह के स्किन रैशेस आता है। अब आ जाते हैं इंपॉर्टेंट बात की प्रॉब्लम होती क्यों है और इसको ट्रीटमेंट इसका क्यों इतना कठिन पड़ जाता है। तो इसकी वजह है ये हाइपर सेंसिटिविटी बोल सकते हैं, इसको हम लोग टाइप 1 हाइपर सेंसिटिविटी रिएक्शन बोलते हैं। ये शरीर के अंदर डिस्टर्बेंस होता है, मतलब ऐसा डिस्टर्बेंस जिस पे किसी व्यक्ति का कंट्रोल नहीं है, शरीर का इम्यून सेल ज़्यादा एक्टिव हो गया। होता क्या है कि शरीर के अंदर मास्ट सेल होता है जो बाहर के एलर्जन की वजह से ज़्यादा हिस्टामिन रिलीज करता है, और हिस्टामिन क्या करता है, शरीर में वेसोडाइलेशन कराता है, जो ब्लड वेसल्स होते हैं उसको ज़्यादा चौड़ा करता है, उससे जो दर्द होना या जो सूजन होना उसी की वजह से होता है। तो ये शरीर के अंदर की खुद की प्रॉब्लम है। इसलिए skin Allergy क्या होता है कि कई बार ऐसा होता है कि बचपन में नहीं थी, फिर एलर्जी हो गई किसी खाने से या किसी और चीज़ से, फिर थोड़ी उम्र और हुई तो अपने आप ठीक भी हो गई। इसलिए ज़्यादातर ये जवान लोगों में ज़्यादा देखने को मिलती है। तो ये जो हिस्टामिन निकलता है जिसके कारण ये वेसोडाइलेशन होता है, इसी को रोकना रहता है। इसलिए जो एलोपैथी की दवाइयाँ रहती है उसको मेडिकली बोला जाता है एंटी हिस्टामिनिक दवाइयाँ, या दूसरी दवाइयाँ जैसे कि स्टेरॉइड वगैरह है या मास्ट सेल स्टेबलाइजर, वो इसी तरीके से काम करता है कि ये हिस्टामिन को या ल्यूकोट्राइन्स को, जो इसके केमिकल होते हैं वेसोडाइलेशन कराने के लिए, मतलब पित्ती कराने के लिए, या जो खुजली होती है, सूजन होती है, वो यही केमिकल से होती है। तो ये शरीर के अंदर खुद के इम्यून सिस्टम में फॉल्ट होता है। अक्यूट Urticaria की बात करें, मतलब कि स्किन एलर्जी किसी वजह से हो गई, मतलब मौसम में बदलाव के कारण हुई, आपने कुछ नया खा लिया या कुछ पहन लिया या इन्वायरमेंट में कोई ऐसा चेंज आया, बाहर कहीं गए, और 1-2 घंटे में आती है और वो चली जाती है, एक दिन के अंदर चली जाती है। ज़्यादातर लोगों में ऐसा होता है। तो कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, कुछ परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप कारण आइडेंटिफाई कर लें तो और अच्छा है। अगर उसको आप हटाएंगे, ट्रिगर को हटा देंगे, तो ये आपकी बीमारी हमेशा के लिए ठीक हो जाएगी। तो मतलब अक्यूट Urticaria केस में किसी को कुछ कराने की जरूरत नहीं होती और ज़्यादा लोगों को ऐसे ही होता है, 70-80% लोगों को अपने आप आती जाती रहती है, कुछ भी परेशान होने की जरूरत नहीं है। अगर आप बहुत लगता है खुजली बहुत होती है तो उस खुजली पे आप लोशन वगैरह आता है वो भी लगा सकते हैं, या तो लिवोसिट्रिजिन की टैबलेट आती है या फेक्सोफेनाडिन, ये एंटीहिस्टामिनिक दवाइयाँ हैं, इसको आप जेब में रखें, खा लें, एक दवा खा लेंगे, इससे आपका काम हो जाएगा। प्रॉब्लम आती है क्रोनिक Urticaria. क्रोनिक Urticaria हम लोग तब बोलते हैं जब किसी को ये जो एलर्जी है, स्किन एलर्जी है, 1.5 महीने से ज़्यादा रहे। अब ये क्रोनिक Urticaria के भी काफ़ी सारे कारण हो सकते हैं, उन केस में भी आपको ढूंढना ही रहता है कि क्या कारण होगा। इसमें जांच की बात करें तो जांच कोई बहुत ज़्यादा हेल्पफुल नहीं होती। जांच आप ऐसा करा सकते हैं कि आप अपने शरीर की जांच करा लें अगर क्रोनिक Urticaria है तो। अक्यूट Urticaria में मतलब कभी कभी आपको स्किन एलर्जी होती है तो आपको कोई खास जांच कराने की जरूरत नहीं है, पर लंबे समय से समस्या है तो आपको लीवर, किडनी, फेफड़े की, थायराइड की जांच करानी है। इओसिनोफिल देख सकते हैं, सीबीसी की जांच में पता चलता है। कुछ लोगों को इओसिनोफिलिया मिल सकती है। IgE antibody आप टोटल कराएं, एलर्जिक कंडीशन में वो भी बढ़ा हुआ मिलता है। और एक स्किन एलर्जी टेस्ट होता है जो कारण जानने के काम आ सकता है, जिसमें कई तरह के एलर्जन हो सकते हैं। 50 से 100 एलर्जन की एंटीबॉडी आपके शरीर में देखी जाती है। उसमें कुछ जो एलर्जन होते हैं वो आइडेंटिफाई हो जाते हैं। वैसे ज़्यादातर लोगों में ये टेस्ट किसी खास काम का नहीं होता, कुछ लोगों में थोड़ा बहुत मदद कर सकता है, लेकिन जांच थोड़ी महंगी है, मतलब 6000 से लेकर 10,000 के बीच तक की हो सकती है। तो स्किन एलर्जी टेस्ट करवा भी सकते हैं, कुछ लोगों को हेल्पफुल हो सकता है। और मतलब ये चीज़ है, मतलब स्किन के एलर्जी के लिए जो टेस्ट होते हैं वो बहुत ज़्यादा कोई खास काम के नहीं होते। अब आते हैं इलाज की बात करें तो सबसे पहले कारण देखना है। कारण मिल गया तो अच्छी बात है, नहीं मिला तो क्या करना है। दवाइयों का कॉम्बिनेशन यूज किया जाता है। नॉर्मली जब इस तरह का क्रोनिक Urticaria के केस मिलते हैं तो उस केस में 2-3 दवाइयाँ जैसे कि स्टेरॉइड वगैरह दिया जा सकता है लो डोज में, या एंटीहिस्टामिनिक दवाई देना है, मास्ट सेल स्टेबलाइजर देना है। और आजकल एक बायोलॉजिक्स इंजेक्शन आते हैं, वो भी हम मतलब ऐसा कर सकते हैं कि ज़्यादा सीरियस एलर्जी हो रही है, पूरे शरीर में खुजली हो रही है, उस केसेस में दिया जाता है। अब बहुत सारी दवाइयों का कॉम्बिनेशन दिया, अब फिर क्या करेंगे, धीरे धीरे उन दवाइयों को का डोज कम करेंगे और दवाइयों को कम करते जाएंगे। ऐसा आपका साल भर 6 महीने में ज़्यादातर लोगों में ऐसा होता है कि एलर्जी की समस्या ठीक हो जाती है। ज़्यादातर क्या 70-80% लोगों में। फिर भी कुछ लोग ऐसे बचेंगे 30-40% जिनको कुछ भी फ़ायदा नहीं होने वाला है, तो उनको मतलब कोई घबराने की बात नहीं है। स्किन एलर्जी में अंदर कुछ नहीं होने वाला है। तो आप होम्योपैथी की दवा, एलोपैथी की, आयुर्वेदिक की दवा टेस्ट करें, ट्राई करें। जैसा कि मैंने बताया कि ये दवा कोई भी ऐसी दवा नहीं है जो 100% केस में काम करे। कुछ लोगों को जो होम रेमडीज होती हैं, घरेलू चीज़ें हैं, उनसे काम हो जाता है। कुछ लोगों की बीमारी अपने आप ही चली जाती है, क्योंकि आती अपने आप है, इम्यून सिस्टम में डिस्टर्बेंस के कारण आती है और ये कभी भी करेक्ट हो जाता है। तो इसका कोई एक स्पेसिफिक तरीका नहीं है, अलग अलग दवाइयाँ हैं, ट्राई करी जाती हैं, पर काम बन जाता है, इलाज कुछ ना कुछ मिल जाता है और ज़्यादातर लोगों को मिल जाता है। कुछ लोगों को ज़रूर हो सकता है बेनिफिट मिले या बीमारी उनकी ना 100% ठीक हो। तो ये जो स्किन में एलर्जी की समस्या है उसके बारे में जानकारी है। सबसे पहले तो आप एलर्जी के कारण को जानें। कारण को जान लिया तो आपका इलाज उसी समय मिल गया। कारण अगर नहीं मिल पाया तो फिर हो सकता है कि आपको कुछ जांचें करानी पड़े शरीर की और थोड़ा इलाज भी लेना पड़े कुछ दिन के लिए। Thank you.